प्रार्थना का मतलब, प्रार्थना का सही समय, प्रार्थना कैसे करनी चाहिए, प्रार्थना हमें किसके नाम से करनी चाहिए, प्रार्थना में हमें परमेश्वर से क्या कहना चाहिए, चलिए जानते हैं। प्रार्थना का मतलब है परमेश्वर के साथ बातचीत। जैसे हम अपने परिवार और मित्रों के साथ बातचीत करते हैं, वैसे ही हम परमेश्वर के साथ बिना किसी हिचकिचाहट के बात कर सकते हैं, क्योंकि परमेश्वर से कुछ भी छुपा नहीं है, वो हमारे बारे में सब कुछ जानते हैं। प्रार्थना हम कभी भी, कहीं भी, किसी भी समय कर सकते हैं। प्रार्थना कैसे करनी चाहिए? प्रार्थना में ऐसा कुछ जरूरी नहीं होता कि आप ऐसे प्रार्थना करें या फिर वैसे प्रार्थना करें। जैसे कि प्रार्थना में आप अपनी आंखें बंद रखें या फिर घुटनों के बल बैठे या फिर अपने हाथ आसमान की ओर ऊपर रखें। आपको जैसा ठीक लगे वैसे ही आपको प्रार्थना करनी चाहिए। प्रार्थना हमें किसके नाम से करनी चाहिए या प्रार्थना में हमें परमेश्वर से किसके नाम से मांगना चाहिए? यूहन्ना चौदह में चौदह में लिखा है कि यदि तुम मुझसे मेरे नाम से कुछ मांगोगे तो मैं उसे करूंगा। यानी कि हमें यीशु के नाम से ही प्रार्थना करनी चाहिए और यीशु के नाम से ही हमें मांगना चाहिए। प्रार्थना में हमें परमेश्वर से क्या कहना चाहिए? एक, प्रार्थना में हमें परमेश्वर की स्तुति, प्रशंसा, तारीफ करनी चाहिए। भजन संहिता चौंतीस एक में लिखा है कि मैं हर समय यहोवा को धन्य कहा करूंगा, उसकी स्तुति निरंतर मेरे मुख से होती रहेगी। दो, प्रार्थना में हमें परमेश्वर को धन्यवाद देना चाहिए। भजन संहिता नौ एक में लिखा है कि हे यहोवा परमेश्वर, मैं अपने पूर्ण मन से तेरा धन्यवाद करूंगा, मैं तेरे सब आश्चर्य कर्मों का वर्णन करूंगा। तीन, प्रार्थना में हमें परमेश्वर से क्षमा मांगनी चाहिए और प्रार्थना करते समय हमारा हृदय शुद्ध होना चाहिए। भजन संहिता बत्तीस पाँच में लिखा है कि जब मैंने अपना पाप तुझ पर प्रकट किया और अपना अधर्म न छिपाया और कहा, मैं यहोवा के सामने अपने अपराधों को मान लूंगा, तब तूने मेरे अधर्म और पाप को क्षमा कर दिया। और मरकुस ग्यारह में पच्चीस और छब्बीस में लिखा है कि और जब कभी तुम खड़े हुए प्रार्थना करते हो तो यदि तुम्हारे मन में किसी की ओर से कुछ विरोध हो तो क्षमा करो, इसलिए कि तुम्हारा स्वर्गीय पिता भी तुम्हारे अपराध क्षमा करे, और यदि तुम क्षमा न करो तो तुम्हारा पिता भी जो स्वर्ग में है तुम्हारा अपराध क्षमा न करेगा। मत्ती पाँच तीन में लिखा है कि धन्य है वे जिनके मन शुद्ध है, क्योंकि वे परमेश्वर को देखेंगे। चार, प्रार्थना में हमें परमेश्वर से हम जो चाहते हैं हमें मांगना चाहिए। मत्ती सात में नौ और दस में लिखा है कि और इसीलिए मैं तुमसे कहता हूँ, मांगो तुम्हें दिया जाएगा, खोजो तुम पाओगे, खटखटाओ तुम्हारे लिए द्वार खोल दिया जाएगा। क्योंकि हर कोई जो मांगता है पाता है, जो खोजता है उसे मिलता है, और जो खटखटाता है उसके लिए द्वार खोल दिया जाता है।
और मत्ती छह में छह से तेरह में लिखा है कि सो तुम इस रीति से प्रार्थना किया करो। हे हमारे पिता, तू जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए। तेरा राज्य आए, तेरी इच्छा जैसी स्वर्ग में पूरी होती है, वैसे पृथ्वी पर भी हो। हमारी दिन भर की रोटी आज हमें दे, और जिस प्रकार हमने अपने अपराधियों को क्षमा किया है, वैसे ही तू भी हमारे अपराधों को क्षमा कर, और हमें परीक्षा में न ला परंतु बुराई से बचा, क्योंकि राज्य और पराक्रम और महिमा सदा तेरे ही है। आमीन। चलिए बाइबल में प्रार्थना और उसके संबंधित कुछ वचन देखते हैं। मत्ती छह में छह से आठ में लिखा है कि परंतु जब तू प्रार्थना करे तो अपनी कोठरी में जा और द्वार बंद करके अपने पिता से जो गुप्त में है प्रार्थना कर, और तब तेरा पिता जो गुप्त में देखता है तुझे प्रतिफल देगा। प्रार्थना करते समय अन्यजातियों की नाई बक बक न करो, क्योंकि वे समझते हैं कि उनके बोलने से उनकी सुनी जाएगी। सो तुम उनकी नाई न बनो, क्योंकि तुम्हारा पिता तुम्हारे मांगने से पहले ही जानता है कि तुम्हारी क्या क्या आवश्यकता है। मत्ती अठारह में उन्नीस और बीस में लिखा है कि फिर मैं तुमसे कहता हूँ, यदि तुम में से दो जन पृथ्वी पर किसी बात के लिए जिसे वे मांगे एक मन के हो, तो वो मेरे पिता की ओर से जो स्वर्ग में है उनके लिए हो जाएगी। क्योंकि जहां दो या तीन मेरे नाम पर इकट्ठे होते हैं, वहां मैं उनके बीच में होता हूँ। मत्ती इक्कीस में इक्कीस और बाईस में लिखा है कि यदि तुम विश्वास रखो और संदेह न करो, तो यदि इस पहाड़ से भी कहोगे कि उखड़ जा और समुद्र में जा गिर, तो यह हो जाएगा। और जो कुछ तुम प्रार्थना में विश्वास से मांगोगे वो सब तुमको मिलेगा। यूहन्ना चौदह में तेरह और चौदह में लिखा है कि और जो कुछ तुम मेरे नाम से मांगोगे वही मैं करूंगा कि पुत्र के द्वारा पिता की महिमा हो। यदि तुम मुझसे मेरे नाम से कुछ मांगोगे तो मैं उसे करूंगा। यूहन्ना पंद्रह सात में लिखा है कि यदि तुम मुझ में बने रहो और मेरी बातें तुम में बनी रहे, तो जो चाहो मांगो और वह तुम्हारे लिए हो जाएगा। यूहन्ना सोलह में तेईस और चौबीस में लिखा है कि यदि पिता से कुछ मांगोगे तो वो मेरे नाम से तुम्हें देगा। अब तक तुमने मेरे नाम से कुछ नहीं मांगा, मांगो तो पाओगे ताकि तुम्हारा आनंद पूरा हो जाए। एक यूहन्ना पाँच में चौदह में लिखा है कि और हमें उसके सामने जो हियाव होता है वो यह है कि यदि हम उसकी इच्छा के अनुसार कुछ मांगते हैं तो वो हमारी सुनता है।
याकूब पाँच में सोलह में लिखा है कि एक धर्मी जन की प्रार्थना के प्रभाव से बहुत कुछ हो सकता है। याकूब चार में दो और तीन में लिखा है कि तुम लालसा रखते हो और तुम्हें मिलता नहीं, तुम हत्या और डाह करते हो और कुछ प्राप्त नहीं कर सकते, तुम झगड़ते और लड़ते हो, तुम्हें इसलिए नहीं मिलता कि मांगते नहीं। तुम मांगते हो और पाते नहीं, इसलिए कि बुरी इच्छा से मांगते हो ताकि अपने भोग विलास में उड़ा दो। एक पतरस चार में सात में लिखा है कि सब कुछ जल्दी खत्म होने वाला है, इसलिए समझदार होकर प्रार्थना में लगे रहो।
आखिरी बात, प्रार्थना हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है, इसलिए हमें हमेशा प्रार्थना करनी चाहिए। एक थिस्सलुनीकियों पाँच में सत्रह में लिखा है कि निरंतर प्रार्थना में लगे रहो।